Good morning all of you. आज ये हमारा सब्जेक्ट है EVS 11 चैप्टर है food preservation, मतलब कि खाने को हम कैसे प्रिजर्व करके उसके मेथड कौन-कौन से इसके बारे में पढ़ेंगे। Neha went to the kitchen to eat something. She saw a few slices of bread in the kitchen. Neha जो है किचन में खाने गई, फिर उसने देखा कि ज़मीन पे कुछ ब्रेड के स्लाइसेस जो है, मतलब उसने फिर अचानक से ब्रेड के स्लाइसेस जो है किचन में देखे। She picked up one of them and noticed the white powder type thing on the slice. She went to mother, her mother and said, Mom, something has fallen on these slices of bread. What is this? Mother says, Oh no, it's fungus. Do not eat them, they are spoiled. The white things that you see on bread is not any powder but mold. It indicates that the food has spoiled. फिर जो है उसने उसको उठाया, मतलब ब्रेड के पीस को, वो जो अपनी मतलब फिर उसने देखा कि वहाँ पे कुछ वाइट पाउडर जैसा कुछ लगा हुआ है। फिर वो जो अपनी मम्मी के पास गया, उसने बोला कि मम्मी इसके ऊपर कुछ गिर गया है, ये क्या है? तो उसकी मम्मी ने बोला कि अरे नहीं, ये तो फंगस है, इसे मत खाओ, ये ख़राब हो चुकी है। ये जो कोई तुम वाइट देख रही हो पाउडर नहीं, मोल्ड है, ये इससे जो है चीज़ मतलब खाना जो है वो ख़राब हो जाता है। Neha asked what is a mould, मतलब उसकी नेहा जो पूछते हैं मोल्ड क्या होता है। Mother replied a mould is a type of fungus that grows on the surface of food, it decays the food which does not remain fit to eat. एक मोल्ड क्या होता है, फंगस होता है जो कि मतलब किस, किसी भी खाने के सरफेस पे ग्रो होता रहता है। और इससे हमें ये क्या बताता है कि ये जो खाने की चीज़ है वो हमारे लिए, हम उसे खा नहीं सकते, वो ख़राब हो चुकी है। Neha asked what would happen if we eat this. Neha पूछती है अगर क्या होगा अगर हम उसे खा लेंगे तो। Mother replied we can fall sick if we eat this spoiled food. If it enters in our body in large number our body functions get disturb. फिर उसकी मदर जो है रिप्लाई देते हुए बोलती है कि अगर हम ख़राब खाना खाएँगे तो हम बीमार पड़ जाएँगे, और अगर ये बहुत ज़्यादा मात्रा में हमारे शरीर के अंदर चली जाती है तो हमारे जो शरीर के जितने भी मतलब फंक्शंस हैं, जो भी है वो जो है ख़राब मतलब डिस्टर्ब हो जाएँगे, मतलब वो ढंग से काम नहीं कर पाएँगे। नेक्स्ट है स्पॉइलेज ऑफ फूड। स्पॉइलेज मतलब ख़राब होना, बेकार। तो फूड कैसे ख़राब होता है? Food get spoiled when bacteria from the air land on the food and begin grow. This causes an unpleasant smell and bad taste. The food discolors and becomes dangerous to eat. Food is spoiled when it is left unattended for some Time. It is therefore important that food should be stored or preserved properly. Food spoils quickly in damp area rather than in dry areas. It is because microorganism grow faster in water or moisture. अब फूड जो है ये ख़राब कैसे होता है? जब कोई भी बैक्टीरिया जो होता है वो हवा से जो है हमारे खाने पे बैठ जाता है, वो बढ़ता चला जाता है। और अगर अगर आपका खाना अगर ख़राब है तो उससे क्या, उसमें से गंदी बदबू जो आने लग जाती है, उसका टेस्ट जो है वो गंदा होता है और उस वो जो है अजीब रंग का दिखता है और खाने के लिए ख़तरनाक होता है। फूड कब ख़राब होता है? जब हम उसे अच्छे से नहीं रखते हैं या फिर वो ज़्यादा देर के लिए मतलब ज़्यादा दिन का हो। या तो हमें खाने को सबसे पहले स्टोर करके या प्रिजर्व करके रखना चाहिए ताकि जो है वो ख़राब होने से बच सके। ख़राब ज़्यादा कब होता है खाना? जब या तो वो किसी पानी वाली जगह मतलब पानी वाली जगह पे हो, डैम्प एरियाज़ मतलब ड्राई एरिया के मुकाबले जो है खाना कहाँ पे ज़्यादा ख़राब होता है? जहाँ पे डैम्प एरियाज़ होते हैं। क्योंकि जो हमारे जो भी फंगस होते हैं या कुछ भी बैक्टीरिया वगैरह होते हैं उनको पानी जो है हेल्प करता है, मॉइस्चर हेल्प करता है बढ़ने में। Effects of spoiled food, spoiled food के क्या क्या इफ़ेक्ट्स होते हैं? Sometimes spoilage of food cannot be detected with the naked eyes. In such cases, some people consume the spoiled food. The microorganisms that develop on the spoiled food enter the human body and lead to diseases like cholera, hepatitis, vomiting and indigestion is common in such cases. अब स्पॉइल्ड फूड के क्या क्या इफ़ेक्ट्स होते हैं? कभी-कभी क्या होता है, अगर खाना ख़राब हो जाता है तो हमें अपनी इन आँखों से नहीं दिख सकता है। और कुछ कुछ केसेस में क्या होता है, कुछ लोग जो है मतलब पहचान लेते हैं कि खाना जो है ख़राब हो चुका है। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं मतलब एक तरीके से उसको बैक्टीरिया बोल सकते हैं। जब मतलब जब खाना ख़राब खाना हमारी बॉडी के अंदर एंटर मतलब प्रवेश करता है तो क्या होता है, उससे बहुत सारी बीमारियाँ होती हैं, जैसे क्लोरिया, हेपेटाइटिस, वॉमिटिंग होती है ज़्यादा ज़्यादा, इंडाइजेशन मतलब खाना जो अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होता, ये सब जो है नॉर्मल केसेस हैं ख़राब खाने के खाने से हमारे शरीर में इफ़ेक्ट्स जो भी मतलब दिखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है प्रिजर्वेशन ऑफ फूड, मतलब फूड को हम सेफ कैसे रख सकते हैं। Food preservation is the process of treating and handling food to stop or greatly slow down spoilage. Some techniques by which food is preserved are given below. Food preservation क्या होता है? एक प्रोसेस होता है कि हम खाने को किस तरीके से ख़राब होने से बचा सकें या फिर उसको मतलब ताकि वो ख़राब जो है वो लेट से हो।
कुछ टेक्निक्स यहाँ नीचे दे रखे हैं, हम उनके बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट है drying. One of the oldest method of food preservation is by drying, by which reduces water activity sufficiently to delay or prevent bacterial growth. Many fruits can be dried. For example, the process is often applied to apples, pears, bananas, mangoes, papayas, grapes, etc. Drying is also the normal mean of preservation for cereal grains such as wheat, maize, oats, barley, rice, millet and rye. अब ये जो ड्राइंग मेथड है वो सबसे पुराना मेथड है। इसमें क्या होता है, जो भी मतलब खाने की चीज़ होती है उसकी, उसमें जो भी वाटर जो अवेलेबल होता है उसको वो कम हो जाता है। तो इससे क्या होता है, जो खाना जो है वो लेट ख, मतलब ख़राब होने से बच जाता है। तो जैसे कि कुछ हो फ्रूट्स हो गए, जैसे एग्जांपल एप्पल्स, पियर्स, इन सब पे, और कुछ जैसे कुछ जैसे राइस हो गया वो भी तो सूखे हुए होते हैं, वीट हो गया, मेज़, ओट्स, इन सबको क्या होता है, ये कुछ ऐसे मतलब खाने की चीज़ें फूड्स है जिनको ड्राइंग मेथड से प्रिजर्व करके रखा जाता है। नेक्स्ट है freezing. Micro organism require a certain level of temperature for the survival. Freezing foods lower the temperature to levels that make the environment unsuitable for microbial growth. This is the principle on which home refrigerator works. Cold stores are used to preserve large amounts of foodstuff for a longer period of time so that they can be used during a natural calamity of national emergency. The only drawback of this food preserving technique is its dependence on electricity. अब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या होता है, मतलब बैक्टीरियाज जो होते हैं उनको एक मतलब टेम्परेचर चाहिए होता है ग्रोथ करने के लिए, मतलब उनको गर्मी चाहिए होती है, मॉइस्चर चाहिए होता है। तो क्या होता है, जो फ्रीजिंग मेथड होता है उससे क्या होता है, टेम्परेचर जो है नीचे चला जाता है। तो इससे क्या होता है, जो बैक्टीरियाज होते हैं वो जो है नहीं मतलब बढ़ नहीं पाते हैं। तो हमारे घर में होते हैं रेफ्रिजरेटर्स जो होते हैं, उसमें अगर आप फूड्स को रखोगे तो क्या होता है, उसका टेम्परेचर जो है कम हो जाता है, तो इससे बैक्टीरियाज को ग्रोथ होने में हेल्प नहीं मिलती है। और जो भी मतलब ठंडी जगहें होती हैं वहाँ पे हम फूड्स को जो है ज़्यादा देर के लिए भी जो है मतलब संभाल के रख सकते हैं, बचा के उन्हें। और कभी-कभी क्या होता है, जैसे हमारा हमारा हमारे देश का क्लाइमेट चेंज हो गया या फिर मतलब कुछ भी इमरजेंसी आ गई, तो हम वो जो स्टोर्ड फूड है हम उसका यूज़ जो है कर सकते हैं फ्रीजिंग मेथड के थ्रू। क्यों? क्योंकि क्या होता है, अगर चीज़ों के टेम्परेचर को हम कम कर देंगे तो वो ज़्यादा दिन तक रहेंगे, तो इससे क्या होता है, वो खाने की चीज़ जो है सेफ़ रहती है। तो आज मैं आपको इतना ही पढ़ाऊँगी, इसको हम कंटिन्यू नेक्स्ट क्लास में करेंगे कंप्लीट, मतलब अब हम इससे रिलेटेड worksheet करेंगे।
आज डेट हमारी twenty eight October two thousand twenty one है। डे थर्सडे है। ये होम worksheet फोर है हमारी। इलेवन चैप्टर food preservation करवा से रिलेटेड ये हमारी worksheet है। फर्स्ट हम वर्ड मीनिंग फंगस, फफूंद, ड्राइंग सुखाने, स्पॉइलेज नुकसान, इंडाइजेशन अपच मतलब जो खाना जो डाइजेस्ट नहीं होता है, ग्रेन्स अनाज, टेक्निक तकनीक, वैक्यूम सुनस्थान। वैक्यूम वो जगह होती है जहाँ पे मतलब पूरा खाली होता है, वहाँ पे जो एयर भी मतलब नहीं होता है, आप ये मान लो। एयर टाइट वायुरोधी, एयर टाइट मतलब उसको मतलब कोई भी कंटेनर हो या फिर बर्तन जिसको देखो एकदम टाइट से बंद कर देता है ताकि उनके अंदर जो है एयर ना जा सके। मेथड तरीका, मटेरियल सामग्री। नेक्स्ट है question answer, how do food get spoiled. Food जो है ख़राब कैसे हो जाते हैं? Food get spoiled when bacteria from the air lands on the food and begins to grow. Food कैसे ख़राब होते हैं? जब कोई भी बैक्टीरिया होता है वो फूड के ऊपर आता है और वो ग्रो करता रहता है, तो इससे क्या होता है, वो ख़राब हो जाता है। What is food preservation? अब food preservation क्या होता है? Food preservation is the process of treating and handling food to stop और greatly slow down spoilage. Food preservation एक वो मेथड मतलब प्रोसेस होता है जिसमें क्या करते हो आप, फूड को जो है ख़राब होने से बचा सकते हो, मतलब उसका उसका जो लेवल है वो ख़राब होने का उसको कम करना। For which type of food we use drying method of food preservation, मतलब कौन से मतलब किस किस चीज़ों को आप ड्राइंग मेथड से फूड मतलब प्रिजर्व कर सकते हो। We use drying method in meats, fruits and vegetable for food preservation. मतलब मीट्स हो गया, फ्रूट्स हो गया, वेजिटेबल्स हो गया, इनको जो है ख़राब होने से हम बचा सकते हैं। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। नेक्स्ट है what are the different method of preserving food. आपको डिफरेंट मेथड्स बताने हैं प्रिजर्विंग फूड के, मतलब प्रिजर्व जो हम फूड्स को कर सकते हैं तो उसमें drying, freezing, vacuum packing, curing, pickling, canning and bottling, pasteurization. तो इसमें हमने ड्राइंग और फ्रीजिंग पढ़ा है, बाकी मेथड्स हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। नेक्स्ट है ये दो क्वेश्चंस, तो ये आपको खुद करना होगा। तो मैच the following है food item preservation, ये कुछ फूड आइटम्स है, ये इनके मेथड्स हैं। तो जैसे राइट, मिलेट एंड राई, इसको हम किससे प्रिजर्व कर सकते हैं? तो ड्राइंग से। चीज़, कॉफ़ी, नट्स को, चीज़, कॉफ़ी और नट्स को हम वैक्यूम पैकिंग के थ्रू कर सकते हैं। फूड स्टफ और जूसेस को हम, इसको हम कर सकते हैं फ्रीजिंग मेथड से। पिकल्स को पिकलिंग मेथड से, यहाँ ये रहा। जैम और सॉस को हम कर सकते हैं कैनिंग एंड बोतलिंग से। मीट को हम कर सकते हैं क्योरिंग से और मिल्क को हम पाश्चराइजेशन से कर सकते हैं। नेक्स्ट राइट ट्रू और फॉल्स, ट्रू और फॉल्स करना है। Vacuum packing store food in a vacuum environment, true. Food gets not spoiled when bacteria from the air lands on the food. क्या फूड जो है ख़राब नहीं हो सकता अगर उसके ऊपर कोई बैक्टीरिया आ जाए तो? गलत, false. Pickling is the method of preserving food. Pickling क्या एक प्रिजर्विंग फूड का मेथड है? True. Drying is one of the method of preserving food. Drying भी क्या एक मतलब प्रिजर्वेशन का एक मेथड है? तो ये दोनों ट्रू होंगे। ये हमारी worksheet यहीं कंप्लीट होती है। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई क्वेश्चन समझ ना आ रहा हो, कोई डाउट हो, आप मुझसे पूछ सकते हो। Thank you.